तो दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं fantasy sports spy YouTube channel और मैं हूं गौरव। आज के दिन का जो दूसरा वीडियो हम कवर करने वाले हैं चैनल में वो रहेगा प्रीमियर लीग का मैच Burnley वर्सेस Southampton के बीच। इस मुकाबले का करते हैं डिटेल एनालिसिस। तो दोस्तों बात करूं Burnley और Southampton की, ये दोनों टीम्स प्रीमियर लीग की मिड टेबल की टीम्स हैं और दोनों का परफॉर्मेंस प्रीमियर लीग में एवरेज रहता है, ना इनका कुछ ज़्यादा अच्छा रहता है ना ज़्यादा ख़राब रहता है, एक एवरेज टेबल टीम है। और ये मैच टर्फ मोर जो कि Burnley का होम ग्राउंड है वहाँ आज रात ट्वेल्व थर्टी ए एम पे खेला जाएगा। अब इन दोनों टीम्स के बीच जो लास्ट मैच हुआ था प्रीमियर लीग में वो दो एक से Burnley ने Southampton को हराया था। अब हम बात करते हैं अभी तक के जो रिसेंट परफॉर्मेंस इन दोनों टीम्स के रहे हैं, जो लास्ट दो मैचेस इन्होंने खेले हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि प्रीमियर लीग में अभी तक दो मैच डेज हुए हैं और ये थर्ड मैच डे है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो पहले Burnley ने सबसे पहले यहाँ पे चार दो से लेस्टर से हारे हैं, ये अपने पहले ही मैच में हार गए जो प्रीमियर लीग का था। उसके बाद मिड वीक में इन्होंने काराबाओ कप का मैच खेला है जो इन्होंने दो जीरो से मिलवॉल को हराया। हालांकि काराबाओ कप को हम उतना फेवर नहीं करती है टीम्स, इनको यहाँ पे ज़्यादातर इस मैचेस में बेंच के प्लेयर्स ही खिलाती है। तो यहाँ पे देखा जाए तो पहले मैच में चार दो से हारने के बाद Burnley आज बाउंस बैक करना चाहेगी। वहीं जो यहाँ पे Southampton की टीम है, इन्होंने प्रीमियर लीग में दो मैचेस अभी तक खेले है, Burnley ने सिर्फ एक ही खेला है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो मिड वीक में काराबाओ कप में भी हार गए दो जीरो से। इसके साथ ही पाँच दो से अपने लास्ट मैच में टॉटनम से हार गए। ये मैच आपको याद होगा जरूर, सन ह्यूंग मिन ने इस मैच में चार गोल मारे थे टॉटनम के लिए। इसके साथ ही अपना जो पहला स्टार्टर मैच था प्रीमियर लीग का नए सीजन का, वो भी एक जीरो से क्रिस्टल पैलेस से हार गए थे। तो Southampton की इस सीजन की शुरुआत बहुत ख़राब रही है, हालांकि अब ये इम्प्रूव करना चाहेंगे। ये दो तीन मैच हारने से Southampton की टीम में क्वालिटी में उतना फ़र्क नहीं है, क्वालिटी टीम की बिल्कुल अच्छी है और आज के मैच में ये भी डेफिनेटली जीतना चाहेंगे। तो एक बहुत अच्छा हमें फाइटिंग मैच देखने को मिल सकता है। अब हम डायरेक्ट यहाँ पे बात करते हैं प्रोबेबल लाइनअप की। तो पहले Burnley की प्रोबेबल लाइनअप की बात करें तो निक पोप इनके गोलकीपर होने वाले हैं और काफ़ी सेव्स ये कर सकते हैं, क्योंकि लास्ट सीजन मुझे याद है प्रीमियर लीग में सबसे ज़्यादा सेविंग पॉइंट्स निक पोप ने ही दिए थे। बहुत बेहतरीन गोलकीपर है और आज भी Southampton अटैक जरूर करेगी, उनके बाद डैनी इंग्स जैसा प्लेयर है, तो निक पोप जो है काफ़ी बेहतरीन सेविंग पॉइंट्स हमें दे सकते हैं। अब Burnley के जो चार डिफेंडर्स खेलते हैं उसमें बार्टसले और चार्ली टेलर, ये दो इनके फुल बैक्स हैं और ये दोनों दोस्तों बहुत अटैकिंग फुल बैक है और क्लियरेंसेस, टैकल्स इन चीज़ों के पॉइंट तो दे ही सकते हैं, साथ ही आगे के एरियाज़ में, फॉरवर्ड एरियाज़ में ऑपरेट करके असिस्ट भी कर सकते हैं। तो ये दोनों मेरे हिसाब से इनकी टीम में बहुत अच्छी चॉइस रह सकते हैं। अब इनके जो दो सेंटर बैक खेलेंगे, ये इनके सेकंड चॉइस सेंटर बैक खेलेंगे, क्योंकि एक इनके मेन चॉइस सेंटर बैक है जेम्स टारकोस्की, इनके थोड़े ट्रांसफ़र रूमर्स चल रहे हैं लेस्टर सिटी के साथ, तो हो सकता है कि अगले कुछ दिनों में लेस्टर सिटी चले जाए, इसलिए इनका खेलना यहाँ पे कंफर्म नहीं। अगर खेले तो इनके मेन प्लेयर हैं, अगर नहीं खेलते तो इनके प्लेस में यहाँ पे लॉन्ग और डूनी जो इनके नए दोनों सेंटर बैक्स हैं इनकी पार्टनरशिप खेलेगी। और डिसेंट है जो डूनी है, इन्होंने पिछले मैच में प्रीमियर लीग में अपने डेब्यू में ही गोल मारता हेडर में। बाकी लॉन्ग भी एक ठीक ठाक प्लेयर है, हालांकि मैं इन पे उतना ट्रस्ट नहीं करता जितने इनके फुल बैक्स में करता हूँ। अब इनके जो दो सेंट्रल मिडफील्डर्स खेलेंगे उसमें ब्राउन हिल और वेस्टवुड खेलेंगे। अब वेस्टवुड इस टीम के one of the best midfielder है, बहुत ज़्यादा चांसेस क्रिएट के पॉइंट आपको ये देंगे, गोल करने में केपेबल है, असिस्ट करने में केपेबल है, टैकलिंग, इंटरसेप्शन, क्लियरेंसेस के पॉइंट भी देंगे, इसलिए मैंने इनको येलो से में भी मार्क किया है और बहुत अच्छी चॉइस वेस्टवुड आपके लिए हो सकते हैं। अब जो ब्राउन हिल है इनके बारे में कहना चाहूँगा, अभी तक कुछ ज़्यादा खास परफॉर्मेंस किया नहीं था, लेकिन जो लास्ट मैच इन्होंने काराबाओ कप का ये वाला मैच खेला है, मिल वॉल वाला दो जीरो से जीते थे, इस मैच में इन्होंने एक थर्टी यार्ड से गोल मारा, बहुत बेहतरीन गोल। तो ये कभी कभी रैंडमली शॉट्स ऑन टारगेट लेते हैं, उससे हमें पता चला, और असिस्ट करने के चांसेस क्रिएटेड में भी केपेबल है। हालांकि मैं इनसे पहले यहाँ पे वेस्टवुड को रिकमेंड करना चाहूँगा। अब इनके जो दो राइट में मिडफील्ड और लेफ्ट मिडफील्ड में प्लेयर खेलेंगे, एरिक पीटर्स राइट मिडफील्ड में खेलेंगे, अभी बहुत अच्छे प्लेयर है, डिफेंसिव वाइज भी उतने ही अच्छे हैं जितने अटैकिंग वाइज है, और वैसे एज अ राइट बैक खेलते हैं, लेकिन आजकल ये राइट मिडफील्ड में खिला रहे हैं इनके मैनेजर इन्हें, और ये बहुत डिसेंट चॉइस हमारे लिए हो सकते हैं। टैकलिंग, इंटरसेप्शन, इन चीज़ों के पॉइंट भी दे सकते हैं, चांसेस क्रिएट भी कर सकते हैं, असिस्ट करने में भी केपेबल है। और मैकनील भी एक बहुत अच्छी चॉइस है, एक यंगस्टर है, Burnley का फ्यूचर है, और ये प्लेयर गोल असिस्ट दोनों कर सकता है, और ये लॉन्ग फ्री किक और शॉर्ट फ्री किक दोनों लेते हैं, तो मैकनील वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसके साथ ही ये चांसेस क्रिएट भी बहुत ज़्यादा करेंगे वेस्टवुड की तरह ही, तो मैकनील भी इनकी टीम से एक बहुत अच्छी चॉइस है। फॉरवर्ड टू वुड और विड्रा खेलेंगे। अब वुड के बारे में मैं कहना चाहूँगा, लास्ट सीजन के इनके टॉप स्कोरर थे, चौदह गोल और एक असिस्ट। इस सीजन भी अभी तक एक गोल मार चुके हैं एक ही प्रीमियर लीग मैच में, और इसके साथ ही ये पेनाल्टी में भी होंगे, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इवन ये कैप्टन वाइस कैप्टनसी की भी असल में एक बहुत अच्छी चॉइस हो जाते हैं। और अगर Burnley को यहाँ पे मैच जीतना है तो वुड पे गोल मारने का बहुत ज़्यादा दारोमदार रहने वाला है। विड्रा के बारे में कहना चाहूँगा, ये एक ज़्यादा इनको स्टार्ट नहीं मिलते, हालांकि इनके जो मेन दूसरे स्ट्राइकर है रोड्रिगस और इसके अलावा एक बांस करके है, वो आज अनअवेलेबल है, तो यहाँ पे विड्रा स्टार्ट कर सकते हैं। उतने कंसिस्टेंट नहीं है, एक मैच में गोल मारेंगे तो अगले दो तीन मैच इनके ख़राब जाते हैं, इसलिए मैं इनको उतना रिकमेंड नहीं करता हूँ। फिर भी एक गोल फॉरवर्ड एरिया में खेलते तो गोल स्कोरिंग कर सकते हैं, और लास्ट मैच में इन्होंने जरूर गोल मारा था काराबाओ कप वाले मैच में, तो विड्रा एक डिसेंट चॉइस रहेंगे, लेकिन उनसे पहले मैं मैकनील, पीटर्स और वेस्टवुड जैसे प्लेयर को रिकमेंड करने वाला हूँ। तो दोस्तों ये था Burnley के बारे में इन्फो। अब हम Southampton की बात करते हैं। उससे पहले आप मेरे Telegram Channel से नहीं जुड़े तो काफ़ी कुछ आप मिस कर रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, नहीं तो आप at the rate fantasy sports spy search मारेंगे 1.6 के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिलेगा, यहाँ से आपको जुड़ जाना है। लाइनअप आने के बाद इस मैच की आठ जीएल और एक एसएल टीम मैं यहीं पोस्ट करने वाला हूँ। हर फुटबॉल मैच हम कवर करते हैं, आपको पता ही है, और हर आईपीएल मैच की भी छः जीएल टीम में यहीं पोस्ट करता हूँ, तो ज़रूर जुड़ जाइए मेरे Telegram Channel के साथ। अब Southampton के बारे में बात करें तो एलेक्स मैकार्थी इनके गोलकीपर होंगे और ये भी बहुत अच्छे सेविंग पॉइंट हमें दे सकते हैं। हालांकि गोलकीपर्स में कंफ्यूजन जरूर होगी कि किसे लिया जाए, क्योंकि दोनों तरह से सेविंग पॉइंट्स आएंगे और आप जानते ही होंगे कि जो dream11 का न्यू पॉइंट सिस्टम है उसमें सेव की कितनी वैल्यू है। तो फिर भी मैं निक पोप को थोड़ा ज़्यादा रिकमेंड करूंगा मैकार्थी के कंपैरिजन में। निक पोप इनके कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छे हैं। अब इनके जो चार डिफेंडर्स खेलेंगे उसमें दो फुल बैक्स बर्ट्रेंड और वॉकर पीटर्स, ये दोनों बहुत अच्छे फुल बैक है, खासतौर पर Kyle Walker Peters last match में एक असिस्ट दिया था, टॉटनम से आए हैं और बहुत अटैकिंग प्लेयर है। इसके अलावा टैकलिंग इंटरसेप्शन के पॉइंट तो देंगे, चांसेस क्रिएट करके भी देंगे, असिस्ट करने में भी केपेबल है, आगे को फॉरवर्ड एरियाज में पेनाल्टी भी दिला सकते हैं। तो इसलिए ये मेरे हिसाब से आपकी एसएल टीम में हंड्रेड परसेंट रहनी चाहिए, इसीलिए मैंने इनको येलो में मार्क किया है। लेफ्ट साइड में बर्ट्रेंड एक डिसेंट प्लेयर है, ये भी पहले ज़्यादा अटैक करते थे, हालांकि अब डिसेंट हो गए। थोड़ा बहुत सिमिलर काइल वॉकर पीटर जैसा ही रोल है, लेकिन उतने ज़्यादा केपेबल क्रिएटिव नहीं है जितने काइल वॉकर पीटर्स है। तो ये फुल बैक में पहली चॉइस आपकी वॉकर पीटर्स रहनी चाहिए, उसके बाद बर्ट्रेंड रहनी चाहिए। दो सेंटर बैक स्टीफन्स और बेडरनाक दोनों डिसेंट है। लास्ट मैच बहुत खराब गया था इन दोनों सेंटर बैक का, पांच गोल कंसीड कर दिए थे Southampton ने। हालांकि वैसे ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी अच्छे है, खासतौर पे स्टीफन्स और हेडर्स में दोनों केपेबल है गोल करने में और क्लियरेंसेज इंटरसेप्शन के पॉइंट आज के मैच में दे सकते हैं। तो यहाँ पे ये दोनों भी एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं। रोमियो प्रॉपर होल्डिंग मिडफील्ड में खेलेंगे, इनका ज़्यादातर काम वही होगा पासेस बनाना और डिफेंसिव सॉलिडिटी देना, उतना ज़्यादा मैं इनको रिकमेंड करूँगा नहीं। अब वार्ड प्राउस और आर्मस्ट्रॉन्ग के बारे में कहना चाहूँगा, दो इनके बेहतरीन मिडफील्डर्स। अब वार्ड प्राउस दोस्तों थोड़े अंडररेटेड इस सीजन हो गए। लास्ट सीजन मुझे याद है हर मैच में लगभग इनका सिलेक्शन काफ़ी हाई जा रहा था, इस सीजन दो तीन मैच में इनका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा, तो इसलिए यहाँ पे इनकी ओनरशिप dream11 में जरूर कम हुई है। लेकिन मेरे हिसाब से तो मैं इनको नीट ड्रॉप करूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं, इस टीम के कैप्टन है। फ्री किक्स भी ये लेते हैं, पहले तो पेनल्टी शेयर करते थे इंग्स के साथ, लेकिन अब मुझे लग नहीं रहा पेनल्टी ये शेयर करेंगे, अब सारी पेनल्टीज इंग्स ही लेंगे। उसके बावजूद फ्री किक्स लेते हैं, ओपन प्ले से गोल करने में केपेबल है, असिस्ट करने में केपेबल है, चांसेस क्रिएट कर सकते हैं। तो दो तीन मैचेस जरूर फ्लॉप हुए, लेकिन बहुत अच्छे प्लेयर हैं, इसलिए मैं इन्हें डेफिनेटली रिकमेंड करने वाला हूँ। और ये मेरी एफपीएल टीम में भी अभी तक इसीलिए बरकरार है क्योंकि इन पर मुझे भरोसा है। आज ही नहीं तो नेक्स्ट वाला मैच कोई ना कोई मैच में इनका गोल जरूर देखने को हमें मिल सकता है। आर्मस्ट्रॉन्ग का भी बात करूंगा तो कोरोना ब्रेक के बाद से इनका सीजन बहुत बढ़िया गया था और इस सीजन की शुरुआत भी डिसेंट रही है। ये प्लेयर भी गोल असिस्ट करने में केपेबल है, तो मेरे हिसाब से मिडफील्ड में वार्ड प्राउस और आर्मस्ट्रॉन्ग रोमोयो के मुकाबले ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। फॉरवर्ड थ्री में जेनेपो और एडम्स विंग्स में खेलेंगे। जेनेपो एक बहुत पेसी प्लेयर है, बहुत ट्रिकी प्लेयर है, हालांकि सीजन उनका उतना अच्छा नहीं गया, लास्ट भी ये सीजन भी डिसेंट ही जा रहा है, लेकिन फिर भी एक पंट भी हमारे हो सकते हैं, गोल असिस्ट करने में केपेबल है। शी एडम्स भी एक सेकंड स्ट्राइकिंग रोल में खेलते हैं इंग्स के साथ, कभी कभी रैंडमली गोल कर देते हैं। अब ये कंसिस्टेंसी नहीं है इनके पास, कभी एक मैच में गोल मारेंगे तो अगले दो मैच फ्लॉप रहेंगे, फिर भी शॉट्स ऑन टारगेट इस चीज़ और इसके साथ ही चांसेस क्रिएटेड के पॉइंट्स आपको दे सकते हैं। और इसके साथ ही दोस्तों इंग्स को असिस्ट करने भी बहुत ज़्यादा असिस्ट करते हैं, तो ची एडम्स भी एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं। अब इंग्स के बारे में कहना चाहूँगा, प्रीमियर लीग के टॉप स्ट्राइकर्स में आते हैं। लास्ट सीजन आप देखिए बाईस गोल और दो असिस्ट कर चुके हैं और इस सीजन भी अभी तक टॉटनम वाले मैच में दो असिस्ट किए हैं। क्लियरली आज के मैच में हमारे कैप्टन होने वाले हैं और पेनाल्टीज में भी यही होंगे। पिछले सीजन प्रीमियर लीग में टॉप थ्री में थे गोल स्कोरिंग के मामले में, तो कितने इंपॉर्टेंट है आप इसी से जान जाइए। तो बहुत इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से टू हंड्रेड परसेंट ये प्लेयर आपकी टीम में रहना चाहिए और अगर आप इन्हें कैप्टन नहीं करते तो वाइस कैप्टन तो जरूर ट्राई कीजिएगा। तो ये कुछ Southampton के बारे में इन्फो थी। अब कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर जो इनके निकल के आए, Burnley की बात करें तो वुड, मैकनील, वेस्टवुड और पीटर्स। Southampton से इंग्स, एडम्स, वार्ड-प्राउस, आर्मस्ट्रॉन्ग और वॉकर पीटर्स। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर है। प्रिडिक्शन की बात करूँ दोस्तों, प्रिडिक्ट करना बहुत मुश्किल है। सेफ प्रिडिक्शन तो वन वन रहेगी, लेकिन मैं थोड़ा यहाँ पे Southampton को फेवर कर रहा हूँ। टू वन मेरी प्रिडिक्शन है, हालांकि कुछ भी हो सकता है, जीरो जीरो ड्रॉ हो सकता है, वन जीरो आइदर साइड हो सकता है, थ्री जीरो फोर जीरो Southampton हो सकता है। तो हर एक कॉम्बिनेशन के लिए हमें तैयार रहना है। तो इस मैच की आठ जीएल और एक एसएल टीम आपको नहीं बनानी आती तो आप मेरे Telegram Channel से जुड़ सकते हैं, जहाँ इस मैच की आठ जीएल और एक फाइनल एसएल टीम आपको मिलने वाली है। At the rate fantasy sports five आप सर्च मारेंगे, वन पॉइंट सिक्स के से ज़्यादा सब सारा चैनल आपको मिलेगा, यहाँ से आपको जुड़ जाना है। और हर आईपीएल मैच की छः जीएल टीम भी मैं यहीं पोस्ट कर रहा हूँ, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, नहीं तो at the rate fantasy sports spy लिख के Telegram में सर्च मार के आप जुड़ जाइए। ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस हम कवर करते हैं और आईपीएल मैचेस भी कवर कर रहे हैं। तो दोस्तों ये था पूरा वीडियो दोनों टीम्स के बारे में डिटेल इन्फो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। जय हिंद।